हेलो एवरीवन, इलेक्शन आने वाले हैं। हाँ, 2024 लोकसभा इलेक्शन आने वाले हैं। वोट किसको देने वाले हो? पहले तो सवाल ये इंपॉर्टेंट है कि वोट देते कैसे हैं? क्या बात कर रहे हो भाई, वोट कैसे देते हैं? वोटर आईडी कार्ड बना रहता है, जाना है वहाँ पे, शिविर लगा करके रखता है, वहाँ पे जा करके अपना अंगूठा मारना होता है। हाँ, वोट कैसे देने से पहले भी एक और सवाल है कि वोट किसको देना है, और उससे भी इम्पोर्टेंट सवाल है कि वोट किसको और क्यों देना है, उसने ऐसा क्या काम किया है। और फिर अगर सवाल पूछोगे तो उसके अंदर का काम क्या है, काम क्या करना है। अब जैसे मतलब कि अगर कोई नेता को हम सर्जरी करने के लिए वोट दे रहे हैं तो अच्छा बात नहीं है ना, है ना। नेता, सब नेता का एक एक काम है। तो यही काम को जानने के लिए आज हम लोग पढ़ेंगे शेड्यूल 7 का कुछ लिस्ट्स के बारे में, ठीक है, जो ये बताता है कि सेंटर यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट में और स्टेट गवर्नमेंट में क्या अंतर है, ठीक है। एक शानदार सा फोटो है। अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। To analyse the work of a government properly, किसी भी गवर्नमेंट का, किसी भी सरकार का काम को सही से समझने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, ये जानना कि उसके अंदर काम क्या आता है, सेंट्रल के अंदर में क्या काम है, स्टेट के अंदर में क्या काम है। अब जैसे स्टेट वाला तो एटम बॉम्ब नहीं उड़ा सक-, चला सकता ना किसी के ऊपर, है ना। से फॉर इंस्टेंस पाकिस्तान को नहीं उड़ा सकता स्टेट गवर्नमेंट, हेमंत सोरेन जब चाहे तो। या फिर तुम्हारे स्टेट में कौन सी है? अशोक गहलोत अब तो नहीं रहा। हाँ मतलब ठीक है, एम के स्टालिन या जो भी है, जो भी सुन रहा हूँ, तो एम के स्टालिन कैसे सुनेगा, वहाँ तो हिंदी से साथ नफरत है, क्या बोलूँ मैं। अरे कोई और है क्या चीफ मिनिस्टर? अरविंद केजरीवाल है, और कोई है क्या? हिमंत बिस्वा शर्मा। हाँ तो मतलब जो भी है, तो ये जानना इंपॉर्टेंट है कि किसके पास क्या ताकत है। तो इस आर्टिकल में, आर्टिकल तो बताया ही नहीं, मतलब कि ये आर्टिकल में हम लोग ये जानेंगे कि पावर्स कैसे डिवाइडेड है सेंटर और स्टेट के बीच में, और वो बताता कौन है। तो schedule 7 of the constitution, Indian constitution talks about 3 lists. Which one are those? List 1, that is union list, और the one which is governed, which is controlled, which is made by the central government, right? Union से पता चल रहा है that is the union ministry government, ठीक है। जैसे यूपीए है, that's also union something like ना, यूनियन अलायंस ऐसे ही समथिंग कुछ है यूपीए, तो पता नहीं, तुम बताना कमेंट करके यूपीए का क्या फुल फॉर्म है। फिर लिस्ट में आता है स्टेट लिस्ट। ऑब्वियस सा बात है कि स्टेट लिखा है तो इसका मतलब है कि स्टेट के कंट्रोल में आता है। और तीसरा है कॉन्करेंट लिस्ट, यानी कि the list which is been made by both of them. पर यहाँ पे भी एक फंडा है, शादी होती है तो कहते हैं कि समान अधिकार मिलना चाहिए, पुरुषों को भी सदा समान अधिकार, महिलाओं को भी समान अधिकार, पति पत्नी का समान अधिकार, लेकिन समान अधिकार होता नहीं है ना, वो तो बस छलावा है। जैसे फेडरलिज्म, इसको क्या बोलते हैं, स्टेट और गव-, स्टेट और सेंट्रल के पावर के बीच का डिफरेंस को, टसल को फेडरलिज्म बोलते हैं कि हमारे यहाँ फेडरल स्ट्रक्चर है, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट में फेडरल स्ट्रक्चर है जहाँ पे स्टेट और सेंटर को कुछ पावर्स दिए गए हैं, वो भी बराबर। लेकिन ये तो कहने के लिए है ना, असली में तो पत्नी बाजी मार जाती है, महिलाएँ बाजी मार जाती हैं, उनको ज़्यादा ताकत होती है। तो इसलिए फेडरलिज्म के आगे, इंडियन फेडरलिज्म के आगे हम लोग लगाते हैं क्वाजाई, यानी कि जब भी कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर रूल बनाने वाला स्टेट और सेंटर जब दोनों, दोनों हो जाता है तो सेंटर का ताकत ज़्यादा काम करता है। Centre has the muscle man, oh sorry हाथ तो बहुत ख़राब बना है, हाँ तो मसल, ठीक है, सेंटर के पास ताकत है, ठीक है, तो इसको क्वाजी फेडरलिज्म बोलते हैं। और तीन स्टेट के, अ, तीन लिस्ट के बारे में हमको पता चला, union list, state list, concurrent list. As we know, Indian political system follows the principle of federalism, federalism, that's why we have a two tier government system. क्योंकि हमें मालूम है कि जो हम लोग का जो political system, Indian political system, वो प्रिंसिपल ऑफ फेडरलिज्म फॉलो करता है। अब, अब तुमको ये भी बताना है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है कि फेडरलिज्म का कॉन्सेप्ट आया कहाँ से, ठीक है, किस देश से हमने चुराया है ये कॉन्सेप्ट, ठीक है। दो टायर गवर्नमेंट सिस्टम है, मालूम है, यूनियन गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट। हालाँकि तीसरा टायर भी है, that is the local government, but वो क्योंकि स्टेट के अंदर में है, मतलब अंदर में तो स्टेट के और सेंटर के ही है, पर फिर भी they have some powers which is very limited, तो उसको डायरेक्ट पावर नहीं है, इसलिए इसको हम लोग थर्ड टायर लेते हैं, लिखना भी चाहिए आइडियली, पर ठीक है। तो as we know that the supreme law of our country is the constitution of India. हम लोग का सुप्रीम लॉ क्या है? वो जो लोग कहते हैं नहीं, वो जो बाइबल कहती है, वो जो गीता कहती है, वो जो कुरान कहती है, नहीं, constitution of India. Constitution of India वो इसलिए क्योंकि ये किसी धर्म पंथ को देख करके नहीं लिखा गया है, ये लिखा गया है देश के प्रत्येक नागरिक, नीचे से नीचे तबके के नागरिक को देख करके ये लॉ बनाया गया है, इसलिए हम इसे सुप्रीम लॉ यानी कि सबसे ऊपर लॉ इसको हम लोग दर्जा देते हैं, ठीक है। अब हम लोग पढ़ते हैं article 246 of the constitution. As per the constitution article 246, अब ये याद रखना 2 4 6, ठीक है ना, 2 4 6, 2 का square 4, two into three six, two two जो फोर, टू थ्री जो सिक्स, दो सौ छियालीस याद रखना कैसे भी करके, 2 4 6, ठीक है ना।
तो article 246 of the constitution states that in seventh schedule there are three lists. First is union, state and concurrent, as I have already told. Now only the union, that is the central government, has a right to make laws. केवल सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ताकत है उन सब्जेक्ट्स के ऊपर लॉज बनाने का जो कि यूनियन लिस्ट में है। ठीक है, फिर से कहता हूँ, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही केवल वो ताकत है जो यूनियन लिस्ट के अंदर आने वाला सारा सब्जेक्ट्स के ऊपर लॉज बना सकता है। जैसे, जैसे ये इंपॉर्टेंट सवाल है, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आता है आर्मी, नेवी। कभी तुमने सोचा है कि आर्मी को हेमंत सोरेन क्यों नहीं आ, क्या बोलते हैं, मैनिपुलेट करता है या घुमाता है, या कभी चाहे तो वो क्यों नहीं बोलता कि जा कर के बांग्लादेश में क्या नाम है चिटागोंग पे जा कर के हमला करके आ जाओ? नहीं कर सकता है, क्योंकि हेमंत सोरेन जो कि झारखंड का सीएम है उसके पास ये ताकत नहीं है, या फिर हिमंता बिस्वा शर्मा जो कि आसाम का सीएम है उसके पास ये ताकत नहीं है, या फिर मानिक साहा जो कि त्रिपुरा का सीएम है उसके पास ये ताकत नहीं है, या फिर गुजरात का सीएम कौन है, हरियाणा का कौन है? देखो भूपेश बघेल था, ठीक है ना, हम भूल गए छत्तीसगढ़ का, अभी नहीं है भूपेश बघेल तो हम भूल गए, अभी नया नया इलेक्शन हुआ हमको पता नहीं। हाँ तो मतलब जैसे दिल्ली का जो है अरविंद केजरीवाल, वो आर्मी को नहीं चला सकता है या नेवी को नहीं चला सकता क्योंकि वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर में आता है, वो यूनियन लिस्ट में, ठीक है। तो अब हम लोग बात करते हैं अगला, ये भी एक इम्पॉर्टेंट सवाल है कि क्या स्टेट लिस्ट में क्या यूटीज का भी यही सीन है कि यूटी जो है स्टेट लिस्ट के अंदर वाला चीज़ पे रूल बना सकता है, लेकिन यूनियन टेरिटरी तो किसके अंदर में आता है भाई साहब? यूनियन टेरिटरी आता है यूनियन के अंदर में, सेंटर के अंदर में, तो यूटी के लिए भी सेंटर रूल बना सकता है। इसके बारे में और पढ़ करके बताएँगे, है ना, और पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है। तुमको अगर पता है तो तुम कमेंट करके बताओ कि यूटी का जो है ना, यूटी कौन से लिस्ट को फॉलो करता है, सेंटर का या फिर स्टेट का। हम्म? ठीक है, तब पहला हम लोग यूनियन लिस्ट के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। सबसे पहली बात है कि यूनियन लिस्ट में सौ गो सब्जेक्ट है। Although when the constitution of form, लेकिन जब कॉन्स्टिट्यूशन फॉर्म हुआ था तो 97 सब्जेक्ट थे, बाद में फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 के थ्रू तीन को सब्जेक्ट और ऐड किया गया। तो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे यही बनता है कि तुम सोचो, तुम खुद से सोचो, इस लिस्ट को मत देखो, तुम सोचो कि यूनियन लिस्ट में क्या क्या आना चाहिए, सेंटर के अंदर में क्या क्या आना चाहिए। जैसे मैंने आर्मी और नेवी का एग्जाम्पल दिया है, सेंट्रल लिस्ट में क्या क्या आना चाहिए। सेंटर के पास ताकत होना चाहिए बाकी सारे कंट्रीज से फाइट करने का थ्रू सो मेनी चीज। जैसे, जैसे सोचो सोचो जैसे, जैसे एटॉमिक एनर्जी, ठीक है, आर्मी, नेवी और ऐसा सारा रॉ, ठीक है, इंटेलिजेंस से रिलेटेड चीज़, सपोर्ट से रिलेटेड चीज़, फिर airways, railways, highways, airways, railways, highways, ये कोई स्टेट का काम नहीं है क्योंकि ये इंटर स्टेट को लिंकेज करता है, ठीक है। Post, telegraph, ports, communication, currency and coinage. तो कभी देखा है कि आ, मेरा स्टेट जो कि झारखंड है वो कभी सिक्का बना रहा है? नहीं बना सकता, उसके हक में नहीं है। स्टॉक एक्सचेंज, बैंकिंग, इंश्योरेंस, ये सारा जो है इंपॉर्टेंट यूनियन लिस्ट के अंदर में आने वाला सब्जेक्ट्स है। तो हो सकता है कि तुमको ये सब लिस्ट में ऐसा नाम ना आए, पर तुम जो है सोचना, समझना, देखना कि क्या ये आना चाहिए और उसके अकॉर्डिंग टिक मारना, ठीक है ना। अगला है एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर इसलिए स्टेट लिस्ट में है, सेंट्रल लिस्ट में नहीं है, क्योंकि सारे स्टेट्स का अलग-अलग, अलग-अलग सॉयल टाइप है, अलग-अलग लैंड टाइप है, अलग-अलग सब कुछ है, ठीक है, अलग-अलग उर्वरता है। तो ये जो है स्टेट का ख्याल रखने का चीज़ है, सेंटर जो है इतना सारा डाइवर्स चीज़ को नहीं ध्यान दे सकता। लैंड, जैसे हमारे यहाँ सी एन टी है, जैसे त्रिपुरा में है A D C, additional district council. तो फिर पब्लिक ऑर्डर, जेल और प्रिजन से रिलेटेड चीज़, पुलिस, इंडियन पुलिस सर्विस भी जो है वो सेंटर का काम नहीं करता, आईएएस भी सेंटर का काम नहीं करता, ठीक है। कुछ टाइम के बाद जब सचिव वगैरह बन जाता है तब। प्रिजन, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछता ही है हर बारी कि प्रिजन जो है वो किस स्टेट, किस लिस्ट के अंदर में आता है, तो स्टेट लिस्ट के अंदर में आता है। प्रिजन से रिलेटेड जितना भी लॉज और रूल्स है वो सब स्टेट लिस्ट में आता है, तो स्टेट गवर्नमेंट बनाता है। Local government, public health and sanitation, क्योंकि हर जगह का अपना अपना हेल्थ और सैनिटेशन है। जैसे इंदौर सबसे स्वच्छ सिटी है, पर गंदा सिटीज़ भी तो है भाई, वेस्ट बंगाल जैसे बहुत गंदा है। तो उसके लिए लॉज और रूल्स और स्टेट्स निकालेगा, क्योंकि उसको मालूम है कि किस चीज़ के लिए के वजह से लिकर, जैसे बिहार में शराबबंदी है इसलिए झारखंड में आकर के पीता है। Livestock and animal husbandry, मतलब गाय वगैरह के लिए, फिशरीज, ठीक है। अब earlier the state list had छियासठ टर्म्स, पहले स्टेट लिस्ट में जो है छियासठ टर्म्स है, फिर 1976 का फोर्टी सेकंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू अमेंडमेंट हुआ और कुछ सीट्स जो है निकल गए भाई। हम्म? तो पांच सब्जेक्ट जो है वो स्टेट लिस्ट, लिस्ट से कॉन्करेंट लिस्ट में चला गया, जैसे कि education, forest, protection of wild animals और बर्ड्स, वेटेज एंड मिसर्स, ये सब जो है ये सब चला गया कहाँ पे, ये सब चला गया कॉन्करेंट लिस्ट में। अब हम कॉन्करेंट लिस्ट के बारे में जानेंगे, क्योंकि ऑब्वियस बात है कि एजुकेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है और वो सबके लिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए तो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लाया गया। तुम कमेंट करके ये बताना कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में तुम्हें कौन सा टर्म है जो सबसे खूबसूरत लगा हो, सबसे अच्छा लगा हो, कि ऐसा होना चाहिए था भाई, हम सोच रहे थे ऐसा ही होना चाहिए था।
ठीक है, अगला है कॉन्करेंट लिस्ट। कॉन्करेंट लिस्ट में आता है marriage, adoption, adulteration, trade and commerce, transfer of property, ये सब है। ठीक है, इसमें करीबन बावन है, बावन चीज़ें हैं। स्पेशल केसेस क्या है, तो do you know that the according to article 249 of the Indian constitution the parliament has the power to legislate concerning a subject enumerated in the state list in the national interest. क्या आपको मालूम है कि दो, आर्टिकल दो सौ उनचास के अकॉर्डिंग पार्लियामेंट के पास ये ताकत है कि वो स्टेट लिस्ट से कोई सब्जेक्ट उठा करके नेशनल इंटरेस्ट में लॉ बना सके, लेकिन वो बहुत रेयर ही होता है। दूसरा है कि राज्यसभा चाहे तो वो बना सकता है अगर वो मांग करे तो। और तीसरा है, ये देखो ये रहा सवाल, अनदर स्पेशल केस जो कि many people have confusion that about the national capital territory of India of Delhi. 1956 में क्या हुआ था, रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडियन स्टेट्स और दिल्ली को यूनियन टेरिटरी बनाया गया। तो 69 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1991 के तहत अकॉर्डिंग टू विच दिल्ली को यूनियन टेरिटरी से national capital territory of Delhi घोषित किया गया, जिसके बाद 1993 में दिल्ली के पास पहला लेजिस्लेटिव असेंबली बना बाकी सारे स्टेट्स के जैसा। आफ्टर दिस अमेंडमेंट, इस अमेंडमेंट के बाद दिल्ली के पास खुद का एक लेजिस्लेटिव असेंबलीज हो सकता था बाकी सारे स्टेट्स की तरह, ताकि वो अपना एडमिनिस्ट्रेशन स्मूथली और कुछ पावर के साथ चला सके। ठीक है, जैसे पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड, ये सब। Now conclusion, another question that comes to the mind is the people regarding Indian government in that is that is the government structure of India completely federal? अ-, अगला सवाल ये है कि क्या इंडियन गवर्नमेंट जो है उसका स्ट्रक्चर कम्प्लीटली फेडरल है? नहीं है। जैसा मैंने बताया, it is quasi federal because the central government has more powers in comparison to the state governments and it is very obvious कि सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ज़्यादा ताकत क्यों होना चाहिए। ठीक है, हमेशा ही देश के मुखिया को ताकत मिलता है, क्योंकि अगर मान लो कि 1947 के टाइम पे जब ही सेंटर ताकत लिया था और उसके अंदर में ढेर सारा स्टेट्स था, सारे स्टेट्स बहुत गरीब थे। सेंटर का पास तो खुद का स्टेट नहीं है ना, सेंटर तो कुछ कोई स्टेट नहीं है ना, सारे स्टेट्स बहुत गरीब थे, सबके पास कुछ कुछ मांग था जो कि पूरा करना बहुत ज़रूरी था सबको उबारने के लिए। ठीक है, पांच उंगली है, पांचों उंगली अलग है, सबकी आवश्यकताएं अलग है, इसीलिए सेंटर ने अपने हाथों में वो ताकत लिया और ये ताकत लिया कि सारे स्टेट्स को वो महान बना करके रहेंगी। इसीलिए जब भी जैसे कि जब भी पैसा आता है सेंटर के पास तो वो क्या करेगी, वो किसी को ज़्यादा और कम नहीं दे सकती ना, सबको बराबरी से देना पड़ेगा, सोच समझ करके देना पड़ेगा, इसको कहाँ किस चीज़ के लिए कितना ज़रूरत है, इसलिए सेंटर को ज़्यादा ताकत दिया गया है। इसके पक्ष में और भी बहुत सारा चीज़ है, विपक्ष के में भी बहुत सारा चीज़ है, आपको अगर पता हो तो आप ज़रूर बताना।
और मुझे लगता है कि आपको स्केड्यूल सेवन का आर्टिकल 246 that is 246 समझ में आ गया होगा। नहीं आया तो कमेंट करके बताओ, और आ गया तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और कमेंट करो कि तुमको अगला वीडियो किस टॉपिक से रिलेटेड चाहिए। ठीक है, तब तक के लिए tata bye bye. My name is, क्या फ़र्क पड़ता है।